इशफाक साहब आपकी बात मैं समझ गई हूँ। देखिए आप माशाल्लाह आवाज़ से और बात बता रहे हैं जैसे कमांडो हैं आप यंग बंदे लग रहे हैं ठीक है। और आप एक चीज़ जहन में ज़रूर रखिएगा कि आपकी हड्डियाँ लिविंग ऑर्गन हैं एक ज़िंदा टिश्यू है। हमारी हड्डियाँ रोज़ बन रही होती हैं रोज़ अंदर ही अंदर टूट रही होती हैं। महीने डेढ़ के बाद हमारी टोटली बॉडी की हड्डियाँ न्यू बन चुकी होती हैं रीमॉडल हो रही होती हैं।
अच्छा।
तो आपकी अगर कोई हड्डी का ऐसा कोई छोटा कुछ फ्रैक्चर था और यंग एज में अगर आप हैं तो ये हील हो जाता है।
ओके।
तकरीबन छः से आठ हफ़्ते लगते हैं ये हील हो जाता है। अब यहाँ पे बात आ जाती है कि उसके बाद फिर आपने अपनी केयर करनी है। मिसाल के तौर पे अगर आपका वज़न ज़्यादा है आप उसको कम करें क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल सौ किलो वज़न इस हड्डियों पे डाल रहे हैं और ऑलरेडी उसमें कोई क्रैक है तो आप उसके लिए प्रॉब्लम कर रहे हैं। वेट कम करें वॉक शुरू करें एक्सरसाइज शुरू करें। आजकल ठंड ज़्यादा है तो लोग हीटर्स के आगे और कमरों में बैठे रहते हैं। इससे इनको और प्रॉब्लम्स हो रही है क्योंकि मेरे पास पेशेंट आ रहे होते हैं मसल स्पैज्म के साथ पट्ठों के खिंचाव के साथ। तो अगर आपके पट्ठों में खिंचाव है वो एक्सरसाइज करने से और कुछ मेडिसिन से वो बेहतर हो जाता है। तो ज़रूरी नहीं होता कि हर छोटी मोटी चीज़ के लिए सर्जरी ही ट्राई की जाए। हमारे पास चूँकि मैं रूमेटोलॉजिस्ट हूँ हम नॉन सर्जिकल तरीके से इन बीमारियों का इलाज करते हैं। हम्म। असल चीज़ हमारे पेशेंट्स को समझना है वो ये कि उन्हें पता होना चाहिए कि उनका मर्ज क्या है।
ठीक है।
हड्डियों का प्रॉब्लम है और उन्हें किस डॉक्टर की ज़रूरत है या उसे सर्जन ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास जाना है या उसे एक रूमेटोलॉजिस्ट के पास आना है जो कि नॉन सर्जिकली इन बीमारियों का इलाज करते हैं।
क्या ये पेशेंट खुद डिटरमिन कर सकता है कि मुझे रूमेटोलॉजिस्ट के पास जाना है या कि सर्जन के पास जाना है?
अब तो देखिए जो मैं कल्चर देख रही हूँ माशाल्लाह से अब सोशल मीडिया स्मार्टफ़ोन सब चीज़ें काफ़ी आ गई हैं तो लोग थोड़ा बहुत होमवर्क करके पेशेंट्स मेरे पास आते हैं। पर समटाइम्स नहीं भी पता होता पेशेंट्स को तो उनको गाइड कर देता है।
गाइड किया जाता है।
सिंपल सा रूल है फ्रैक्चर है टूटा हुआ है कुछ और ऐसा मसला है ये रिप्लेसमेंट है तो सर्जन के पास जाएगा। अगर नॉर्मल आपकी मस्कुलर पेन है फीमेल्स में जैसे कॉमन है हड्डियों की बीमारियाँ दो तीन बीमारियों के मैं नाम लेना चाहूँगी जो बहुत कॉमनली मैं देख रही हूँ सरे फहरिस्त रूमेटाइड आर्थराइटिस है जिसको हम यहाँ पे लोकली गंठिया गाठिया के नाम से भी कहते हैं।
ओके।
इसमें क्या होता है कि आपके छोटे जोड़ कलाइयाँ उंगलियाँ सूजना शुरू हो जाती हैं पेशेंट के हाथ अकड़ने शुरू हो जाते हैं स्टिफनेस बुखार कमज़ोरी होती है और कॉमनली फीमेल्स के अंदर ये देखा जाता है। तो इस टाइप की जो ऑटो इम्यून बीमारियाँ हैं वो रूमेटॉइड।
तो वो वो आ रही होती है।